नमस्कार साथियों, पहलवान गुरुदीन प्रशिक्षण महाविद्यालय ललितपुर के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं प्रोफेसर नसीम खान, प्रवक्ता राजनीति विज्ञान। आज हम बीए प्रथम वर्ष राजनीति शास्त्र द्वितीय प्रश्न पत्र में कौटिल्य के विचारों के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। कौटिल्य को भारत के मैकियावेली, चाणक्य या विष्णुगुप्त जैसे नामों से जाना जाता है। कौटिल्य का जन्म बौद्ध ग्रंथों और सामान्य मान्यता अनुसार लगभग 400 ईसा पूर्व तक्षशिला के कुटिल नामक एक ब्राह्मण वंश में हुआ था। कुटिल वंश में पैदा होने के कारण ही उसे कौटिल्य कहा जाता है। मुद्रा राक्षस मुद्रा राक्षस के रचयिता विशाखदत्त के अनुसार उनके पिता को चरक भी कहा जाता था। पिता के नाम के आधार पर उन्हें चाणक्य कहा जाने लगा। कौटिल्य ने ही राजनीति शास्त्र को व्यवस्थित और धर्म से स्वतंत्र रूप प्रदान किया, जिस कारण उन्हें भारत का मैकियावेली कहा जाता है, क्योंकि मेकिया मैकियावेली ने इटली में वही काम किया जो भारत में कौटिल्य ने संपन्न किया। कौटिल्य की शिक्षा दीक्षा प्रसिद्ध नालंदा विश्वविद्यालय में हुई थी और शिक्षक बन अध्यापन कार्य किया, परंतु उस समय की कुछ घटनाओं ने उनके कार्य क्षेत्र में बदलाव कर दिया। भारत पर सिकंदर सिकंदर का आक्रमण और उस समय के छोटे छोटे राज्यों की पराजय। मगध के शासक महापद्मनंद द्वारा कौटिल्य का किया गया अपमान, इन दोनों घटनाओं ने कौटिल्य के कार्यक्षेत्र में बदलाव कर दिया। अंततः उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के माध्यम से सुदृढ़ केंद्रीय शासन की स्थापना तथा नंद वंश के विनाश करने के अपने लक्ष्य की पूर्ति की। कौटिल्य द्वारा लिखित पुस्तक का नाम अर्थशास्त्र है। अर्थशास्त्र एक राजनीतिक ग्रंथ है, जिसमें राज्य की उत्पत्ति के संबंध में कौटिल्य ने सामाजिक समझौते का सिद्धांत स्वीकार किया। उन्होंने स्पष्ट किया है कि राज्य से पूर्व समाज में मत्स्य न्याय की स्थिति थी। इस व्यवस्था से तंग होकर लोगों ने मनु को अपना राजा स्वीकार किया।
राजा लोगों से आय और अन्न का कुछ भाग लेकर लोगों की सुरक्षा की व्यवस्था करता था। कौटिल्य के अनुसार राज्य का उद्देश्य व्यक्ति के पूर्ण विकास की सहायता करना है। अच्छा राज्य न केवल शांति और सुरक्षा करता है, बल्कि स्वस्थ और मज़बूत अर्थव्यवस्था पर आधारित होता है। कौटिल्य ने राज्य के सप्तांश सिद्धांत के बारे में बताया है। कौटिल्य ने राज्य की उत्पत्ति के समदा सिद्धांत को मानते हुए राज्य के सात अंगों को स्वीकार करते हैं। राज्य के सात अंगों के कारण ही कौटिल्य का सिद्धांत सप्तांग सिद्धांत कहलाता है। राज्य के सात अंग स्वामी, जिसको राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड और मित्र, ये राज्य के सात अंग कौटिल्य ने इन्हें माना है। कौटिल्य राजतंत्र के समर्थक थे। राजतंत्र में राजा के चारों ओर संपूर्ण शक्तियाँ घूमती हैं, इसलिए कौटिल्य ने शिक्षा को अनिवार्य माना है। इसके अतिरिक्त राजा में अनेक गुणों का होना आवश्यक है। कौटिल्य ने कहा है कि जिस प्रकार घुन लगी लकड़ी शीघ्र नष्ट हो जाती है, ठीक उसी प्रकार राजा के शिक्षित न होने पर राजकुल बिना किसी युद्ध के स्वयं ही नष्ट हो जाता है। आ, अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसे जल्दी से जल्दी लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ और बने रहें। आगे की वीडियो में ले जल्द ही लेकर आपके सामने प्रस्तुत हूँगा। धन्यवाद।